Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of news simplified. तो आज के video में हम बात करेंगे tough law to prevent cruelty to animal, why is it needed के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं आखिर टफ लॉ न्यूज में क्यों है। देखिए, recently ministry of fishery, animal husbandry and dairying ने prevention of cruelty to animal के लिए एक ड्राफ्ट बिल लेकर आई है और जिसका नाम बताया गया है draft prevention of cruelty to animal amendment bill 2022। तो इस बिल को पब्लिक डोमेन में रख दिया गया है कमेंट के लिए। 7 दिसंबर तक कोई भी इंडियन सिटीजन वहां पर जाकर अपने सुझाव, अपने कमेंट दे सकता है कि जो हमारा आने वाला लॉ है वो कैसा होना चाहिए। तो इस video में हम समझेंगे कि गवर्नमेंट जो प्रपोज बिल लेकर आई है, ड्राफ्ट बिल लेकर आई है, उसमें क्या-क्या चेंजेज करना चाहती है और साथ ही साथ ये भी समझेंगे क्या इस चेंजेज की रियली ज़रूरत है करंट सिनेरियो में। और लास्टली हम समझेंगे कि जो इससे रिलेटेड कंसर्न रेज किया जा रहा है, जो ड्राफ्ट बिल लेकर गवर्नमेंट आई है उससे रिलेटेड जो एक्सपर्ट कंसर्न रेज कर रहे हैं वो क्या क्या है, उन सारी बातों को एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जरा हम बात करते हैं जो करंट एक्ट, करंट लॉ हमारे पास है उससे रिलेटेड। देखिए, अगर हम बात करें तो ऐसा नहीं कि हमारे पास prevention of cruelty to animal के लिए कोई लॉ नहीं है। करंट में हमारे पास the prevention of cruelty to animal act 1960 है। इसी 1960 के एक्ट में गवर्नमेंट को चेंज करना चाहती है। गवर्नमेंट का कहना है कि इसमें जो 61 Amendment की बात की गई है, टोटल जो पूरा का पूरा जो Amendment की बात है, जो इतने क्लॉज जोड़ने की बात की जा रही है, वो 61 Amendment की बात हो रही है। तो हम जो सबसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो बातें की गई हैं उसे डिस्कस करेंगे। उसके बाद जब फाइनलाइज हो जाएगा ये पूरा का पूरा लॉ, जब एक्ट बन जाएगा, तो उसके बाद आपसे साथ फिर से रिलेटेड पूरा का पूरा डिस्कशन करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट कहा गया है गवर्नमेंट की तरफ से कि जो करंट एक्ट है हमारे पास उसमें ओवरऑल चेंज करना चाहती है। मीन्स गवर्नमेंट चाहती है कि जो पूरी तरह से हम कहते हैं ना कि ड्रास्टिक चेंज, जो आमूल चूल परिवर्तन की हम बात करते हैं, उसे चेंज करना चाहती है। और इसमें कुछ प्रपोज चेंज की हम जरा बात करें तो देखिए, इसमें कहा गया है कि अभी तक क्या है कि बहुत सारे ऐसे जो cruelty act है animal से रिलेटेड, उसके लिए कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस की बात नहीं की गई है। बट इसमें कहा गया है कि बहुत सारे ऑफेंसेज को ऐसे लिस्ट किया गया है जिसे कॉग्निजेबल माना जाएगा। कॉग्निजेबल ऑफेंस ऐसे ऑफेंस को कहा जाता है जिसके करने पर पुलिस को आपको गिरफ्तार करने के लिए, अरेस्ट करने के लिए किसी तरह की कोई अरेस्ट वारंट की जरूरत नहीं होती है। तो ये पॉइंट हम याद रखेंगे। कॉग्निजेबल ऑफेंस बनाया जा रहा है बहुत सारे ऑफेंस को। तो अब समझिए कि आप कुछ ऐसे मान लीजिए कुछ ऑफेंस करते हैं animal से रिलेटेड, तो पुलिस आप डायरेक्टली आपको आपको अरेस्ट कर सकती है। ऐसा नहीं कि उसको अरेस्ट वारंट की जरूरत पड़ेगी, वो कोर्ट जाएगी, पहले अरेस्ट वारंट लेकर आएगी, उसके बाद आपको अरेस्ट करेगी। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए अगर हम बात करें तो मान लीजिए कि आपके किसी एक्ट के कारण किसी animal की डेथ हो जाती है, या फिर मान लीजिए किसी तरह का कोई परमानेंट फिजिकल डैमेज हो जाता है, तो ऐसी सिचुएशन में पुलिस के पास अब राइट होगा कि वो आपको डायरेक्टली आकर गिरफ्तार कर सकती है, अरेस्ट कर सकती है। तो ये तो बात होगी सेवरल ऑफेंसेज को कॉग्निजेबल बताने की बात की गई है। दूसरे नंबर पे आते हैं हम, तो इसमें है बेस्टियलिटी।
बेस्टियलिटी की अगर हम बात करें तो ड्राफ्ट बिल में बेस्टियलिटी को एक नए कैटेगरी के तौर पर शामिल करने की बात की गई है। करंट सिनेरियो में आपने बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट सुने होंगे जिसमें जो अननेचुरल सेक्सुअल एक्ट हैं animal के साथ, इस तरह की घटनाएं सुनी होंगी आपने। तो इस तरह का जो वहशीपन है उसे दूर करने के लिए गवर्नमेंट कोशिश कर रही है एक नए लॉ में एक पूरा का पूरा जो पूरा तरह से एक सेक्शन ही जोड़ दिया जाए बेस्टियलिटी से रिलेटेड और उससे रिलेटेड जो एकदम पनिशेबल एक्ट है उसे बहुत ज़्यादा पनिशमेंट, हाई पनिशमेंट दिया जा सके ताकि इस तरह के वहशीपन को, इस तरह की बेस्टियलिटी को रोका जा सके। आगे बढ़ते हैं जरा, इसमें जो प्रपोज किया गया है वो किया गया है फाइन से रिलेटेड। देखिए फाइन की अगर हम बात करें तो ड्राफ्ट बिल में कहा गया है कि फिफ्टी थाउजेंड से लेकर सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक का पेनाल्टी लगाई जा सकती है किसी के ऊपर। और उसके बाद अगर हम बात करें तो ऐसा नहीं कि सिर्फ पेनाल्टी हो, इसके साथ इसमें ध्यान रखा गया कि मान लीजिए किसी animal की अगर डेथ हो जाती है तो उसके जो प्राइस होगा उसको ध्यान में रखा जाएगा। मीन्स मान लीजिए कि किसी animal के जिसकी डेथ हो गई उसके कारण आपके ऊपर फिफ्टी थाउजेंड के सेवेंटी फाइव थाउजेंड की पेनल्टी लगाई जा रही है, बट मान लीजिए कि जो animal जिसकी डेथ हुई है उसकी कीमत वन लाख रुपीज़ थी, तो ऐसे सिचुएशन में जो सबसे ज़्यादा होगा, मीन्स जो मान लीजिए animal की कीमत वो ज़्यादा हो या फिफ्टी थाउजेंड से लेकर सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक का जो नॉर्म्स है वो ज़्यादा हो, उसको अलाउ किया जाएगा, लागू किया जाएगा। और इसके साथ ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ आपको फाइन देना पड़ सकता है, इम्प्रीजमेंट की भी व्यवस्था की गई। इसमें कहा गया कि वन ईयर से लेकर थ्री ईयर तक का इम्प्रीजमेंट हो सकता है। मीन्स मिनिमम इम्प्रीजमेंट कितना है, वन ईयर, और मैक्सिमम क्या है, थ्री ईयर की इम्प्रीजमेंट जो आपको जेल हो सकती है। ये पॉइंट हम याद रखेंगे। और देखिए कुछ कंडीशन की अगर हम बात करें, इसमें जो ड्राफ्ट बिल है उसमें कहा गया है कि अगर एक्ट के कारण मान लीजिए किसी animal की डेथ हो जाती है, आपने किसी को किल कर दिया मान लीजिए, तो ऐसी सिचुएशन में आपको फाइव ईयर तक की इम्प्रीजमेंट हो सकती है, पाँच साल तक की सज़ा हो सकती है। क्योंकि आपने बहुत सारे न्यूज़ देखे होंगे, बहुत सारे सुना भी होगा कि कुछ लोग जानबूझकर कितने जो animals हैं उन्हें जानबूझकर मार देते हैं, किल कर देते हैं, जानबूझकर उनके ऊपर गाड़ी चढ़ा देते हैं या किसी तरह का कोई घटना करते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में आपको फाइव ईयर तक का इम्प्रीजमेंट हो सकता है। ये पॉइंट हम याद रखेंगे। कि करंट सिनेरियो में अगर हम बात करें देखिए फाइन की, अभी क्या है, गवर्नमेंट फिफ्टी थाउजेंड से लेकर सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक की बात कर रही है, बट जो करंट सिनेरियो को अगर हम बात करें फाइन की तो शायद सुनकर आपको हंसी भी आ सकती है। करंट में क्या है कि अगर किसी तरह का कोई आप ऑफेंड करते हैं animal से रिलेटेड तो टेन रुपीज़ से लेकर फिफ्टी रुपीज़ तक का फाइन की व्यवस्था की गई है। किसी किसी मामले में अगर मान लीजिए कि पुलिस को लगता है कि आप रेगुलर ऑफेंडर हैं, मीन्स लास्ट थ्री ईयर में भी आपने पहले animal से रिलेटेड कोई ऑफेंड किया है, तो ये क्या होगा, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ से लेकर हंड्रेड रुपीज़ तक का मीन्स फाइन किया जा सकता है। तो सुनिए कितना नॉर्मल सी बात भी लग रही है, हंसने वाली बात लग रही है कि हंड्रेड रुपीज़ का फाइन या ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का फाइन, मान लीजिए आपने किसी animal को मार दिया या किसी तरह की किसी तरह की उसकी डिजेबिलिटी कर दी, आप हंड्रेड रुपीज़ का फाइन देना पड़ रहा है और साथ ही थ्री मंथ तक का इम्प्रीजमेंट हो सकता है। ये पॉइंट हम याद रखेंगे। फिर भी बहुत ज़्यादा नहीं है, किसी जानवर की कीमत सिर्फ थ्री मंथ के इम्प्रीजमेंट होना या सौ रुपये का फाइन लगाना, ये सुनने में ही बहुत ही हंसी वाली बात लगती है। तो करंट सिनेरियो में जो हमारे पास एक्ट है, जो लॉ है नाइनटीन सिक्सटी का, उसमें यही प्रावधान किया गया है, ये प्रोविजन किया गया है कि थ्री मंथ तक का इम्प्रीजमेंट हो सकता है और मैक्सिमम हंड्रेड रुपीज़ की पेनल्टी हो सकती है। तो आप समझ सकते हैं कि जो करंट गवर्नमेंट ये आखिर बिल लेकर क्यों आ रही है। इस तरह की सिचुएशन है कि जो हमारे पास जो लॉ है वो करंट सिनेरियो में पूरी तरह से समझिए कि इरिलेवेंट हो चुका है, उस पर क्वेश्चन मार्क लग रहा है कि क्या इस तरह के कानून होना चाहिए। इसके साथ ही साथ जरा आगे बढ़ते हैं, समझते हैं कि और क्या क्या प्रपोज चेंज की बात की गई है। देखिए प्रपोज चेंज की बात करें तो इसमें कहा गया है गवर्नमेंट की तरफ से, जो ड्राफ्ट बिल लेकर आई है गवर्नमेंट, इसमें ये डिफाइन किया गया है कि अगर आप किसी animal को एज ए पेट के तौर पर रखते हैं, मीन्स अगर आपने किसी animal को अपने घर में पाल रखा है तो उसकी कुछ बातें हैं उस पर आपको विशेष ध्यान रखनी पड़ेगी, आप उसे फुलफिल करना पड़ेगा। नहीं अगर आप ऐसा करते हैं तो आप पे क्रिमिनल प्रोसीडिंग चलाई जा सकती है, आप पे फाइन लगाया जा सकता है, पेनल्टी लगाई जा सकती है, इम्प्रिजमेंट किया जा सकता है। क्या क्या बातें हैं जरा उसको समझते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट क्या है कि मान लीजिए अगर आपने किसी animal को अपने घर में पेट रखा है, पाल रखा है, तो उसके जो भूख प्यास जो माल न्यूट्रिशन से रिलेटेड बातें हैं उसका विशेष ध्यान रखना होगा आपको। ऐसा नहीं कि आप उसे भूखा छोड़ सकते हैं बाहर, या फिर डिस्कम्फर्ट ड्यू टू इन्वायरमेंट की बात करें तो इसमें ऐसा नहीं कि मान लीजिए सर्दी का मौसम है, आप उसे जाड़े के मौसम में घर से बाहर छोड़ दें और खुद अपन अंदर रजाई ओढ़ के सो जाए, तो ऐसी सिचुएशन में आप समझिए कि आप पे पेनल्टी फाइन लगाई जा सकती है। मान लीजिए किसी तरह की कोई इंजरी वगैरह होती है तो उसका इलाज कराना पूरी तरह से, उसके लिए पूरी तरह से आप समझिए कि नॉर्मल बिहेवियर के लिए जो स्पीसीज के लिए होता है उसे फ्रीडम प्रोवाइड कराना। जस्ट लाइक मान लीजिए कि किसी animal है उसकी मीटिंग की जरूरत है तो मीटिंग भी कराना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। तो ओवरऑल तरीके से समझिए कि आप जो एक जो भी animal को अपने घर में पालते हैं उसके सारे ख्यालात रखना, उसकी सारी बातों का ध्यान रखना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो गवर्नमेंट आपके ऊपर फाइन लगा सकती है, पेनाल्टी लगा सकती है। साथ ही साथ देखिए अगर ड्राफ्ट बिल की बात करें तो इसमें कम्युनिटी animal को भी डिफाइन किया गया है। हाल फिलहाल में नया सेगमेंट जोड़ा जा रहा है, इसे और बाद में डिटेल में डिस्कस करेंगे, फिलहाल थोड़ा सा ब्रीफ में समझ लेते हैं कि कम्युनिटी animal को डिफाइन किया गया है। ऐसे animal मान लीजिए जो पूरी तरह से कम्युनिटी में रहते हैं, ग्रुप में रहते हैं, अगर ग्रुप में किसी animal का बर्थ हुआ है तो उसे आप पर्सनल घर में लाकर पालन पोषण नहीं कर सकते हैं, ये पॉइंट हम याद रखेंगे। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप पे प्रपोज फाइन वगैरह लगाया जा सकता है। तो ये ये बातें प्रपोज की गई हैं बिल में। अब जरा समझते हैं कि आखिर इसकी ज़रूरत क्यों है, आखिर क्यों ये बिल गवर्नमेंट लेकर आई है। देखिए हाल फिलहाल में क्या हुआ कि बहुत सारे जो animal welfare ऑर्गेनाइजेशन हैं, सेवरल पॉलिटिकल पार्टीज वगैरह हैं, सभी मिलकर ये डिमांड कर रहे थे कि भाई जो हमारे पास ऑलरेडी लॉ है उसमें बहुत सारे लूप होल्स हैं, उसे दूर करने की ज़रूरत है। इसी कंटेक्स्ट में गवर्नमेंट लेकर आई है। हाल फिलहाल की अगर हम बात करें, देखिए 2014 में animal welfare board of India versus A Nagaraja में सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया था, एक कमेंट भी किया था। उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो करंट में हमारे पास पीसी एक्ट 1960 है उसमें बहुत सारे जो पेनाल्टी वगैरह हैं वो इनएडिक्वेट वगैरह है, पूरी तरह से मतलब रिलेवेंट नहीं है करंट सिनेरियो में। तो गवर्नमेंट को चाहिए, पार्लियामेंट को चाहिए कि उसमें प्रॉपर अमेंडमेंट करे और जो इनएडिक्वेट पेनाल्टीज़ की बात की गई है, एडिक्वेट पेनाल्टी लगा के पनिशमेंट का प्रोविजन करें, ताकि जो करंट सिनेरियो में हाल फिलहाल में आप सुनते आ रहे हैं बहुत सारे ऐसे एक्ट सुनने को मिला होगा आपने। जैसे ऑलरेडी हमने डिस्कस किया कि 2020 वाला केरला में जो प्रेग्नेंट एलिफेंट के साथ किया गया था, एक्सप्लोसिव के साथ उड़ा दिया गया। हाल फिलहाल में आपने सुना होगा कि जोधपुर के एक डॉक्टर ने, जो सो कॉल्ड पढ़े लिखे लोग हैं, डॉक्टर ने अपने पेट को आप इमेज में देख सकते हैं अपने गाड़ी से बांधकर पूरे शहर में घुमा दिया। और इस तरह का इमेज तो आपके लिए बहुत ही नॉर्मल बात होगी कि जो स्ट्रीट डॉग वगैरह होते हैं उन्हें पत्थर मारना या फिर उन्हें डंडे से पिटाई करना, तो इस तरह का जो सिनेरियो है करंट में उसे रोकने के लिए, क्योंकि पेनल्टी है ही नहीं, आपने क्या मैक्सिमम हंड्रेड रुपीज़ की पेनल्टी लगाओगे, इम्प्रिजमेंट तो बहुत रेयर केस में होता है, तो किसी को भी पता है कि भाई सौ रुपये देकर हम पुलिस से छूट सकते हैं। तो जो इस तरह का लॉ है उसकी ज़रूरत है, एक टफ लॉ की ज़रूरत है, नहीं तो क्या होगा, जो cruelty है animal के ऊपर वो बढ़ती चली जाएगी। तो ये बात होगी जरा कि क्यों ज़रूरत है। आप समझ सकते हैं कि रिलेवेंसी ही खत्म हो रही है, जो नाइनटीन सिक्सटी का एक्ट है वो रिलेवेंट नहीं है। उस समय हो सकता था सौ रुपये बहुत बड़ी बात हो सकती थी, बट करंट सिनेरियो में सौ रुपये बहुत छोटी मोटी बात है। तो सभी को पता है कि बहुत ही आसानी से वो छूट सकते हैं, इसलिए इस तरह के एक्ट देखने को मिलते हैं। तो ये बात हो गई कि आखिर इसकी ज़रूरत क्यों है, वाई इज इट नीडेड. अब जरा हम समझते हैं कि इससे रिलेटेड जो एक्सपर्ट है वो कंसर्न क्या रेज कर रहे हैं। देखिए कंसर्न की बात करें तो जितने एक्सपर्ट हैं उनका मानना है कि पनिशमेंट और पेनल्टी को इंक्रीज कर देना कोई बहुत बड़ा सॉल्यूशन नहीं है जो प्रॉब्लम्स है हमारे पास करंट सिनेरियो में। ऐसे कुछ मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ हैं, जैसे मान लीजिए मदारी हों, सपेरा वगैरह हों, या फिर जो सर्कस में लगे लोग हैं वो पूरी तरह से क्या है, animal पे ही डिपेंडेंट है। तो एक तरह से आपने मान लीजिए बहुत सारे नॉर्म्स वगैरह लगा दिए, लॉ लगा दिए, तो जो उनकी पूरी की तरह एम्प्लॉयमेंट है वो क्या होगी, परेशान हो जाएगी। आप ऐसा नहीं बोल सकते भाई उसे बांध के नहीं रख सकते, उसे कैद में नहीं रख सकते। तो इस तरह की जो लॉ अगर आप लाते हैं बिना किसी तरह के और समाधान किए हुए, तो ये पूरी तरह से जस्टिस नहीं होगा इन लोगों के साथ, खास करके जो लोग पूरी तरह से animal पर ही डिपेंडेंट है, मीन्स जो उनकी एम्प्लॉयमेंट है वो animal पर डिपेंडेंट है। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि कुछ ऐसा समाधान निकाले, ऐसा सॉर्ट आउट करे इस प्रॉब्लम को, ताकि जो इस तरह के लोग भी हैं उनके लिए भी कुछ प्रोविजन करे कि इनको कहाँ कहाँ एग्जाम्पशन दिया जा सकता है, सपेरा को या मदारी को या सर्कस में रिलेटेड लोग हैं उन्हें भी एग्जाम्पशन देते हुए एक नया लॉ लेके आए जो सबके लिए अच्छा हो। तो होप आपको ये video समझ में आया होगा। Thanks for watching.